नमस्कार। हिंदी साहित्य की कक्षा में आपका स्वागत, अभिनंदन। मैं डॉक्टर गजादान चारण, सह आचार्य, राजकीय महाविद्यालय सुजानगढ़। आज हम हिंदी साहित्य के प्रथम प्रश्न पत्र में कवि सुमित्रानन्दन पंत, उनकी रचना मौन निमंत्रण, उसके व्याख्या खंड का अध्ययन करेंगे, उसके भावार्थ को जानेंगे और कवि सुमित्रानन्दन पंत के काव्य वैभव में से एक महनीय रचना का हम अध्ययन करेंगे। आपके पास पुस्तक है तो पुस्तक खोल लें, अन्यथा यहाँ पर आप वीडियो में देख सकते हैं, स्क्रीन एक तरफ खुली है, उसमें कविता, क्योंकि जब हम कविता पढ़ते हैं तो टेक्स्ट आपके पास में होना चाहिए। साहित्य की पुस्तकों के लिए, साहित्य की रचनाओं को पढ़ने के लिए आपके पास में पाठ्य सामग्री का होना आवश्यक है, क्योंकि भाषा की कक्षा में मात्र किसी सूचना को पहुंचाना या किसी संदेश को पहुंचाना इतना मात्र उद्देश्य नहीं होता है। वहाँ पर आपके भाषा के चारों कौशल, पढ़ना, लिखना, सुनना, बोलना, इन चारों पर भी ध्यान दिया जाता है। तो उच्चारण पर भी हम ध्यान देते हैं, लेखनी पर, वर्तनी पर भी ध्यान देते हैं, रचना का पाठ कैसे होगा, उस छंद की यति, गति, लय, तुक इत्यादि कैसे हैं, उसमें आरोह अवरोह कैसे रहेगा, उसमें विराम कहाँ लेना है, ये सब चीज़ें भी उस छंद के बंध के हिसाब से हमें ध्यान में रखनी होती है। इसलिए आपके पास में पाठ्य सामग्री होनी चाहिए। मौन निमंत्रण कविता, इसका अध्ययन हम करते हैं। ये कवि पंत के पल्लव नाम से संकलित काव्य संग्रह जो 1923 में प्रकाशित हुआ, उसमें से रचना उद्धृत है। मौन निमंत्रण, मौन कहते हैं चुप, निमंत्रण माने हमको क्यों न्योता देता हो। कवि, हमने सुमित्रानंदन पंत के परिचय में पढ़ा कि प्रकृति के सुकुमार कवि थे। प्रकृति की हर एक क्रिया, प्रकृति की हर गतिविधि पंत को लगता है कि उनसे वार्तालाप कर रही है। वो रात हो, वो बरसात हो, वो मधुमास का समय आए, वो हवा चले, वो सागर की लहरें हो, घनघोर बादलों की घटाएं हो, वो प्रभात की बेला हो, वो सुहावनी संध्या हो कि रात्रि हो, कवि को लगता है कि कहीं न कहीं उससे प्रकृति बातचीत कर रही है। और वो बातचीत के दौरान ये मानता है कि उसे ये प्रकृति की जितनी गतिविधियां हैं, जितनी घटनाएं हैं, जितने उपक्रम हैं, वो उसे जैसे बुला रहे हों, आमंत्रित कर रहे हों, और यही सोच करके रचनाकार लिखता है। लेकिन वो छायावाद का रहस्य इसमें बना रहता है, पता नहीं मुझे कौन बुला रहा है। ये छायावादी कविता की एक विशेषता रही कि चारों तरफ की परिस्थितियों को, आसपास का पूरा खाका खींच देते हैं, ऐसा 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 है, लेकिन पता नहीं कौन है। तो ये ये छायावाद का रहस्य है। वो सब कुछ बता करके भी अंत में जाते कह देते हैं मुझे मालूम नहीं कि क्या है।
तो वो ही मौन निमंत्रण में उस शैली का निर्वाह हुआ है। वही छायावाद की रहस्यात्मकता यहाँ पर विद्यमान है। हम पढ़ते हैं रचना, फिर उसका भावार्थ करते हैं। एक एक अंतरा पढ़ते हैं, लंबी कविता है। स्तब्ध ज्योत्सना में जब संसार चकित रहता शिशुषा नादान, विश्व की पलकों पर सुकुमार विचरते हैं जब स्वप्न अजान, न जाने नक्षत्रों से कौन निमंत्रण देता मुझको मौन। स्तब्ध ज्योत्सना, ज्योत्सना रात्रि को कहते हैं, चांदनी रात। स्तब्ध ज्योत्सना में जब संसार, वो चांदनी में रात्रि का दृश्य है, ज्योत्सना माने चांदनी। स्तब्ध ज्योत्सना में जब संसार, सारा संसार चांदनी रात की गोद में चकित रहता शिशुषा नादान। छोटा सा बच्चा होता शिशु, छोटे बालक की तरह चांदनी रात की गोद में हर व्यक्ति चकित रहता शिशुषा नादान, पूरा संसार आश्चर्यचकित नादान बच्चे की तरह सोया रहता है। चांदनी को देखता है, कभी तारों को, कभी चंद्रमा को, आकाश में नक्षत्रों की इधर उधर होती दौड़ को देखता है। एक नक्षत्र उगता है, दूसरा अस्त हो जाता है, कोई किसी के पास है, कोई कहीं झिलमिलाता है। सारा संसार उन्हें चकित होकर के देखता है। विश्व की पलकों पर सुकुमार विचरते हैं जब स्वप्न अजान, उसमें हम रात्रि को नींद के आगोश में सो जाते हैं। और विश्व के पलकों पर सुकुमार, उस समय संसार के पलकों पर, यानी हम सब की पलकों पर विचरते हैं जब स्वप्न अजान, अनजाने स्वप्न आते हैं। रात को जब हम नींद में सोए रहते हैं, वो निद्रा रानी की गोद में सोते हुए हम लोगों को अलग अलग तरह के मीठे मीठे सपने आते हैं। वो चांदनी रात, वो सुंदर दृश्य चारों तरफ। रचनाकार जगता है। जब दुनिया सोती है तो कवि जगता है। ये कवि और अन्य में फर्क है। दुनिया जहां सोचना बंद करती है, कवि वहां से सोचना शुरू करता है। इसलिए इसीलिए तो कहा, जहां न पहुंचे रवि वहां पहुंचे कवि। तो वो कवि ये सोचता है, जब चांदनी रात में सारा संसार एक नादान अबूझ बालक की तरह आश्चर्यचकित होकर के सोया हुआ आकाश गंगा को देखता है, आसमान को देखता है, चांदनी में चारों तरफ इधर उधर देखता है। विश्व के पलकों पर जिस समय मीठे मीठे सपने विचरण कर रहे होते हैं, उस समय न जाने नक्षत्रों से कौन, कवि पंत कहता है, मुझे नहीं मालूम, लेकिन उन नक्षत्रों के बीच में से, तारों के बीच, सितारों के बीच में से कोई न कोई मुझे ऐसा है जो निमंत्रण देता मुझको मौन, मुझे मौन निमंत्रण दे रहा है, बोल नहीं रहा है, चुपचाप मुझे बुलाता है, तू भी आजा, इन्हीं सितारों में से तू एक सितारा है, ऐसा ही दैदीप्यमान नक्षत्र तू है, तू भी जगमगाता हुआ है, उदास हताश नहीं होना है।
अपने आप को कमज़ोर नहीं मानना है, तुम्हारी भी ऐसी ही हस्ती है, तुम जिनको देख करके आश्चर्यचकित हो रहे हो। ये संकेत कविताओं के इस रूप में समझना है कि हमारा जीवन कहीं निराशा और हताशा में नहीं आ जाए। ये रचनाकार की दृष्टि रहती है। इसलिए हम अपने आसपास जब कुछ लोगों को देखते हैं, अरे वाह, क्या आदमी है, इसकी क्या प्रतिभा है, इसकी क्या प्रसिद्धि है, कैसा काम करता है, कैसा बोलता है, कैसा चलता है, ये सब सोचते हैं। लेकिन उस समय कवि पंत ये आपको सीख देना चाहता है, ये बताना चाहता है कि उस समय में उन नक्षत्रों में से ही, जैसे तारे आसमान में से कवि पंत को निमंत्रण देते हैं कि तुम भी हमारे जैसे ही हो, कोई कमी नहीं है। वैसे ही प्रतिभाशाली लोग, ख्याति लब्ध लोग, सफल लोग जो साफल्य मंडित हो चुके हैं, वे लोग आपको निमंत्रण देते हैं, आइए ये कुर्सियाँ आपके लिए खाली हैं, आइए ये पद, ये प्रतिष्ठा, ये ऐश्वर्य, ये सब कुछ तुम्हारे लिए हैं, आने वाली पीढ़ी के लिए हैं। इसलिए हमारी आने वाली पीढ़ियाँ इस मौन निमंत्रण को समझे कि आपको वो सफल सारे लोग आपको आमंत्रित कर रहे हैं। आगे देखें, ये रात का हम चांदनी का दृश्य देखा, अगला दृश्य देखें। <clears throat> इसीलिए तो पंत की भाषा चित्रात्मक है, चित्र सामने खींचता है। सघन मेघों का भीमाकाश, गरजता है जब तमसाकार, दीर्घ भरता समीर निश्वास, प्रखर झरती जब पावस धारा, न जाने तपक तड़ित में कौन, मुझे इंगित करता तब मौन। सघन मेघों का भीम आकाश, सघन घने मेघ माने बादल, भीमाकाश भीम वृहद के लिए है। जो पांडवों का भाई जो भीम था, पाँच पांडवों में से, वो बड़ा विराट शरीर का धनी था, इसलिए भीम शब्द है वो वृहद के लिए रूढ़ हो गया। किसी को भीम काय कहा जाए तो भीम जैसी काया वाला तो बड़ा हो गया। ऐसे भीमाकाश बड़ा आकाश, सघन मेघों का भीमाकाश, बादलों से, घने बादलों से घिरा हुआ वो वृहद आकाश दिखता है, आसमान दिखता है। गरजता है जब तमसाकार, वो गरजता है और चारों तरफ तमस छा जाता है। तमस कहते हैं अंधेरे को, अंधेरा छा जाता है। काले काले बादल, घने बादल, वो गरजते हैं, गर्जन तर्जन करते हैं, चारों तरफ अंधेरा छाया हुआ है। दीर्घ भरता समीर निश्वास, उस समय हवा दीर्घ निश्वास भरते हैं, चारों तरफ बादल आ गए, हवा है वो लंबी लंबी निश्वासें भरती हुई चलती है। प्रखर झरती जब पावस धारा, उस समय पावस कहते हैं बरसात को, बरसात की धारा, वो धारा बहती है बादलों से, वर्षा की धारा, मूसलधार बरसात होती है। प्रखर झरती, प्रखरता के साथ में झरना माने बरसना, वर्षा का होना। न जाने तपक तड़ित में कौन, तड़ित कहते हैं बिजली को, ऐसे में जब आसमान घने बादलों से भरा हुआ है, बादलों की गर्जन तर्जन से अंधेरा बढ़ा हुआ है, हवा दीर्घ दीर्घ लंबी लंबी श्वासें ले रही है, निश्वासें छोड़ रही है, उस समय जब आसमान से मूसलाधार बरसात शुरू हो गई है, उस समय भी जब सारी दुनिया भीतर घुस जाती है, कोई इधर उधर देखता नहीं, किसी को फुर्सत नहीं कि बाहर क्या हो रहा है अपने घर में, उस बरसात से, उस मूसलाधार बरसात से बचने के लिए सब जब घरों में घुस जाते हैं, उस समय भी कवि की दृष्टि प्रकृति पर रहती है। और कवि पंत कहता है, न जाने तड़ तपक तड़ित में कौन, उस समय बिजलियां कड़कती है और उस चमकती हुई बिजली में मुझे इंगित करता तब मौन। कवि कहता है, मुझे उस समय भी मौन रूप से इंगित करती है वो बिजली, आ जा, तुम्हारा भी यही स्थान है, मैं जिस तरह से जगत को रोशन करती हूँ, एक बार चमक करके जुगनू की तरह मेरी रोशनी है, लेकिन हे कवि, तुम तो पूरे संसार को आलोकित करने वाले हो, यहाँ तुम्हारा स्थान है। कवि को लगता है कि वो बिजली, वो रोशनी, वो बादल जो प्रकृति को, इस धरती को सुख देने के लिए आए हैं, वो सारे के सारे उसे बुला रहे हैं, वो मौन निमंत्रण उसे मिलता है। कवि कहता है, वो चमकती हुई बिजली मुझे आमंत्रित करती है। मौन आमंत्रण, इंगित करना माने संकेतित करना, बुलाना, वो बुलाती है उसे। अगला दृश्य देखें। देख वसुधा का यौवन भार, गूंज उठता है जब मधुभास, विधुर उरके से मृदु उद्गार, कुसुम जब खुल पड़ते सोच्छ्वास, न जाने सौरभ के मिशकोन, संदेशा मुझे भेजता मौन। वियोगी हृदय के दुख की व्यंजना कवि भ्रमर गुंजार से करता है। मधुमास जब आता है वसंत का, वो मधुमास में यौवन छाता है, प्रकृति में बसंत आती है, बाहर आती है। देख वसुधा का यौवन भार, वसुधा धरती को कहते हैं, ये प्रकृति पूरी की पूरी यौवनवती हो उठ जाती है, जवान हो जाती है, सौंदर्यवती की तरह, षोडशी नायिका की तरह सज धज जाती है। वो हरा पट पहने हुए, वो फूल जिसके प्रसादन है, जिसका सौंदर्य है, जिसे लगता है जैसे उसने गजरे धारण कर रखे हों, हरी साड़ी पहन रखी हो, चारों तरफ की नदियां प्रेम प्रवाह फूल तारा मंडल है, नदियां बहती है तो लगता है उसके प्रेम का प्रवाह बहता है। फूल जो सिस में लगाने के हैं, शिखा में, चोटी में लगाती हैं, वो लगता है तारा मंडल सारे उसके वो पुष्प हैं। नदियां प्रेम प्रवाह फूल तारा मंडल है, करते अभिषेक पयोद है, बलिहारी उस वेश की, हे मातृभूमि तू सत्य ही सगुण मूर्ति सर्वेश की। मैथिली शरण गुप्त ने लिखा।
बादल जिसका अभिषेक कर रहे हो, स्नान करवा रहे हो, स्वागत कर रहे हो, जैसे हम मूर्तियों का अभिषेक करते हैं, शिव की, गणेश की, दुर्गा की मूर्तियों का अभिषेक करते हैं, वैसे इस प्रकृति की मूर्ति का बादल अभिषेक करते हैं। कवि वहाँ से वर्णन करता है, देख वसुधा का यौवन भार। इस धरती का प्रकृति के यौवन का भार देख करके यौवनवती होती हुई, सौंदर्यवती होती हुई उस प्रकृति को गूंज उठता है जब मधुमास वसंत आ जाती है, वो गुंजार भरता है, भ्रमर गुंजार भर के पुष्पों का रसपान करते हैं, पूरा मधुमास प्रकृति का आनंद लेता है, उसे यौवनवती को और ज़्यादा सौंदर्यवती बनाता है। विधुर उर के से मृदु उद्गार, कुसुम जब खुल पड़ते सोच्छ्वास। विधुर उर के से मृदु उद्गार। उस समय में जब प्रकृति सौंदर्यवती सुरम्य बनती है तो सारे संयोगी जोड़े, संयोगी कहते हैं जो साथ में है, पति पत्नी प्रेमी प्रेमिका जहाँ साथ में है, वहाँ प्रकृति का ये स्वरूप, वो बसंत का आना, कोयल का बोलना, मोर का बोलना, पपीहे का बोलना, पुष्पों का खिलना, मंद मंद हवा का चलना, बादलों की गर्जना करना, ठंडी ठंडी बौछारों का आना, ये सब चीज़ें संयोग के समय में बड़ा सुखी करती है, प्रेम को, रतिभाव को बढ़ाती है। काम के लिए करने के लिए उचित अवसर उनको मिलता है। लेकिन उस समय में विधुर जो है, विधुर कहते हैं जिसकी पत्नी खत्म हो गई हो, जिसका पति खत्म हो गया हो वो औरत विधवा कहलाती है, और जिसका, जिसकी पत्नी खत्म हो गई वो पुरुष विधुर कहलाता है। कवि कहता है उस समय विधुर उर के से मृदु उद्गार। उस समय में विधुर का हृदय, उसमें मधुर मधुर मीठी मीठी यादें अपनी प्रेमिका अपनी पत्नी के साथ में रहने की वो यादें आती, वो मीठे उद्गार निकल पड़ते हैं। कुसुम जब खुल पड़ते सोच्छ्वास, और उस समय में सुमन कुसुम पुष्प स्वच्छ्वास उच्छ्वास के साथ में खिल पड़ते हैं और वो प्रकृति को सुरम्य बना देते हैं, अपनी खुशबू से सारी कायनात को महका देते हैं, सौरभित कर देते हैं। न जाने सौरभ के मिसकोन, वो जो खुशबू आती है, कभी कहता है ये खुशबू मुझे निमंत्रित करने आई है। न जाने सौरभ के मिसकौन संदेशा मुझे भेजता मौन, मुझे संदेश देता है। और क्या संदेश है कि ये पूरी प्रकृति देखो अपने रंग से सारी दुनिया को मोहित कर रही है, प्रेरित कर रही है, सीख दे रही है। और ये पुष्प सीख दे रहे हैं कि हम किसी से न जाति का, न धर्म का, न क्षेत्र का, न भाषा का, न रूप का, न रंग का, न लिंग का कोई भेद नहीं करते। सबको समान रूप से खुशबू बिखेरते हैं। वो निमंत्रित करता है इस आदमी को, इंसान को, इस संसार के इस जीव को, दो पांव वाले इस इंसान को, मनुष्य को, ये पुष्प, ये प्रकृति के सारे उपक्रम संकेत करते हैं, संदेशा भेजते हैं कि तुम भी इसी तरह से जियो और जीने देखो संदेश लो, अच्छाई करो, भलाई करो। वो पुष्पों की खुशबू हम सबको पवित्र होने का, समतावादी होने का, समन्वयवादी होने का, दूसरे के प्रति पवित्र दृष्टि रखने का संकेत देते हैं। कवि कहता है, ऐसा संदेशा मुझे मौन रूप से मिलता है। इस प्रकृति को समझने का, प्रकृति के प्रति कवि का ये दृष्टिकोण हम सब के लिए प्रेरणादायक है। अगला दृश्य देखें। क्षुब्ध जल शिखरों को जब बात, सिंधु में मथ कर फेनाकार, बुलबुलों का व्याकुल संसार, बना बिथुरा देती अज्ञात, उठा तब लहरों से कर कौन, न जाने मुझे बुलाता मौन। वात शब्द, वात माने वायु, क्षुब्ध जल शिखरों को जब वात। पानी है, पानी के ऊपर लहरें उठती है समुद्र के पानी में। लहर उठना माने पानी का शिखर हो गया, पानी के शीश पर आ जाती है लहरें। और वो लहरें क्षुब्ध जल, क्षुब्ध माने नाराज़। जब पानी आक्रोशित होता है, समुद्र का पानी आक्रोशित होता है तो ऊपर उठता है, लहर बन करके ऊपर उठता है और दुनिया को दिखाता है कि मेरे सामने तुम्हारी कोई औकात नहीं है। गुस्सा करके बताता है सारे संसार के लोगों को कि मैं गुस्सा करके यदि अपनी मर्यादा को छोड़ दूँ, आप देखिए समुद्र अपनी मर्यादा में है तो हम सब ज़िंदा हैं, प्रकृति है, पेड़ पौधे हैं, जीव जंतु है, सब कुछ है। और समुद्र यदि अपनी मर्यादा छोड़ दे तो दो तिहाई क्षेत्र में तो पानी ही है, हम कितने हैं, कभी डूब जाएँ। समुद्र हम लोगों को प्रतिपल समझाता है, आप अपनी मर्यादाओं में रहना सीख लें, क्योंकि मर्यादित व्यवहार नहीं किया। समुद्र कहता है मैंने अपनी मर्यादा को छोड़ दिया, अपनी सीमाओं को उलांघ दिया, अपनी हद को पार कर दिया, तो तुम्हारी कोई औकात ही नहीं है। कवि इस संकेत को समझता है और कहता है कि क्षुब्ध जल शिखरों को जब वात, वो क्रोधित होकर के पानी जब ऊपर उठता है, लहर ऊपर उठती है, उसको आकर के हवा लगती है और हवा क्या करती है, उसको मथती है। सिंधु में मथ कर फैनाकार, वो पानी ऊपर उठा, हवा ने उसको मथ दिया। हवा जैसे ही लगती है गोल गोल घूमने लगता है। सिंधु में मथ कर फैनाकार, फेन का झाग का आकार ले लेता है, झाग बन जाता है। पानी लहर के साथ ऊपर उठता है क्रोधित होकर के, उसको हवा लगती है, हवा उसे गोल घुमाती है, घुमा करके जैसे मथेनी में मथते हैं, बिलोना करते हैं, वैसे पानी को बिलो देती है, मथ देती है और मथ करके झाग के रूप में ला देती है। फेन आकार, फेन के आकार में वो आ जाता है, झाग के आकार में। बुलबुलों का व्याप कुल संसार, बुलबुलें बोलती है। बना बिथुरा देती अज्ञात, वो बुलबुलें ऊपर बोल रही हैं, इधर पानी के साथ में हवा का गर्जन तर्जन हो रहा है, समुद्र की लहरें गरज रही हैं। बना बिथुरा देती अज्ञात, कभी बनाती हैं कभी बिथुरा देती हैं, बिखेर देती है अज्ञात रूप से। उठा तब लहरों से कर कौन न जाने मुझे बुलाता मौन। उस समय में जब समुद्र के पानी का, हवा का, इधर बुलबुलों का, सबका नाद अपनी अपनी जगह पर, वो ध्वनि सब अपनी अपनी जगह पे चल रही होती है, वो रव हो रहा होता है। उस समय में लहरों से हाथ उठा करके देखिए, हम सबको पानी की लहर लहर ही नज़र आती है, लेकिन कवि को लगता है कि वो पानी के ऊपर उठने वाली लहर उनकी तरफ़ इशारा कर रही है कि हे कवि महोदय, इधर आइए, मैं आपको आमंत्रित करती हूँ। लहर का उठना माने उल्लसित होना, उल्लास का, उमंग का, उत्साह का प्रतीक है। इसलिए संसार में जब हताशा हो, जैसे पानी ऊपर उठा, उसको हवा ने दबा दिया, मथ करके, मसल करके, झाग बना के छोड़ दिया, वो पानी हताश होता है क्या? वो निराश होता है क्या? बुलबुल बोल रही होती है, उसमें उस समुद्र की गर्जन इतनी तेज होती है, बुलबुलें घबरा जाती हैं, डर जाती हैं। क्या वो बोलना छोड़ती हैं क्या? इसलिए संसार में हम लोगों को जब काम करना है, वो उत्साह का, उमंग का, अपने भीतर की ताकत को, आत्मशक्ति को, आत्मविश्वास को बना के रखना है, ये लहर आमंत्रित करती है, उसको कहती है, मुझे देख, ये हवा कितना है मुझे मत ले, लेकिन लहर उठेगी, सिंधु के भीतर वो उत्साह रहेगा, आत्मविश्वास बना रहेगा, बाहरी आपदाएँ, विपदाएँ, अब बाधाएँ आती रहती हैं, अवरोध आते रहते हैं, लेकिन वो अपनी गुस्से में आकर के वो अपनी सीमा नहीं छोड़ता है। समुद्र यदि चाहे तो सीमाओं को छोड़ करके हम सबको बर्बाद कर सकता है, लेकिन ऐसा नहीं करता है। ये हमें संकेत देता है। कभी कहता आपको भी ऐसा अपने जीवन में ये ध्यान रखना चाहिए। स्वर्ण सुख श्री सौरभ में भौर, विश्व को देती है जब बोर, विहग कुल की कलकंठ हिलोर, मिला देती भूनभ के छोर, न जाने अलस पलक दल कौन, खोल देता तब मेरे मौन। ऐसा कौन आता? स्वर्ण सुख श्री सौरभ में भोर, सोने के सुख, सौरभ, खुशबू, भोर आती है, उषा काल आता है, प्रभात की वेला आती है। विश्व को देती है जब बोर, डुबो देती है उसमें सुख में, स्वर्ण जैसा सुनहरी सुबह, सुख का समय, रात भर से आराम से जगा है आदमी, सबको सुबह सुबह उठते ही चैन, आराम, आनंद, थकान नहीं बिल्कुल, ऊर्जा के साथ में, उमंग के साथ उठते हैं। विहग कुल की कलकंठ हिलोर, विहग कहते हैं पक्षी, पक्षी दल अपनी कल कल वो कलरव करते हैं, ध्वनियाँ करते हैं, उनकी आवाज़ सुनकर के आदमी आनंदित होता है, अच्छा लगते हैं, कर्णप्रिय लगती हैं, वो उल्लसित करती हैं। मिला देती भू नभ के छोर, वो धरती और आसमान के छोर को मिला देती, दूरी को मिटा देती है, गुंजा देती है अपनी कल कलरव की ध्वनि से। न जाने अलस पलक दल कौन, उस समय में आलसित पलकों के दल, आलसी हुई नज़रों से हम उठते हैं, आँखें मसलते हुए, मलते हुए उठते हैं। अलसाई हुई पलकों से कौन ऐसा है खोल देता तब मेरे मौन, तब मेरे मौन को खोलता है और चारों तरफ़ की ध्वनि के भीतर सुबह के समय में कवि को लगता है, मुझे कोई मौन रूप से उठने के लिए आमंत्रित करता है कि तुम्हें भी इन सब की तरह काम पे लगना चाहिए। उठिए, ये जगने की प्रेरणा भी प्रकृति देती है। तुमुल तम में जब एकाकार ऊंघता एक साथ संसार, भीरु झिंगुर कुल की झंकार कपा देती निद्रा के तार, न जाने खद्योतों से कौन मुझे पथ दिखलाता तब मौन। तुमुल तम में जब एकाकार, तुमुल कहते हैं घनघोर, घना, सघन, तम माने अंधेरा। जब घनघोर अंधेरा एक मेक हो रहा है, हाथ को हाथ दिखाई नहीं देता, ऊंघता एक साथ संसार, सारा संसार ऊंघ रहा होता है, निद्रा की गोद में समाया हुआ होता है। फिर झिंगुर कुल की झंकार कपा देती निद्रा के तार। तब झिंगुर बेचारे बोलते हैं, रात के समय उस अंधेरे में डरते हुए झिंगुरों की आवाज़ आती है और झिंगुर कुल की वो झंकार नींद के तारों को हिलाती, हमारी नींद को थोड़ा सा डगमगाती है। नींद में हम जग जाते हैं, नींद को तोड़ती है, निद्रा में विघ्न डालती है। उस समय में न जाने खद्योतों से कौन मुझे पथ दिखलाता, तब मौन खद्योत आता है। जुगनू को खद्योत कहते हैं। थोड़ा सा प्रकाश करता है, उड़ता हुआ एक पक्षी है जिसके पंखों में ऐसी रोशनी है कि वो जब उड़ता है तो अंधेरे के भीतर दिखाई देता है, रोशनी करता है थोड़ी सी। सूरज, चाँद, तारे और उसके बाद में खद्योत का नंबर आता है, जुगनू का नंबर आता है। सूरज सबसे ज़्यादा प्रकाश का पुंज है, फिर चंद्रमा है, फिर तारे हैं, उसके बाद में जुगनू है, उसके बाद हमारे मानव निर्मित सब संसाधन है। कवि कहता है कि ऐसे अंधेरे के समय में जब सारा संसार ऊँघ रहा होता है, मात्र झिंगुर कहीं कहीं बोल रहे होते हैं, वो हमारी नींद में कहीं विघ्न डाल रहे होते हैं, उस समय में जुगनू उड़ता है। जुगनू बोलता नहीं, उड़ता है। और जुगनू उड़ता है तो प्रकाश करता है। कवि वहाँ पर देखता है, देखिए जब सारी दुनिया सो रही होती है तो कवि प्रकृति के उपक्रमों को देखता है, क्रिया व्यापारों को देखता है, खद्योत उड़ रहा है। और कवि कहता है, न जाने खद्योतों से कौन, वो उड़ते हुए खद्योत दल उनमें से मुझे पथ दिखलाता तब मौन, मुझे मौन मौन पथ दिखला रहा है। मौन मुखी बिल्कुल कह के कुछ नहीं, लेकिन खद्योत के बहाने के देखिए इतने भयंकर अंधेरे के बीच में भी रोशनी की किरण, उम्मीद की किरण ज़िंदा है।
ये खद्योत कहता है, अंधेरा इतना घना नहीं है, यदि आप प्रयास करोगे तो अंधेरा को चीर दोगे। ये बेचारा छोटा सा एक पक्षी है, वो देखिए इस अंधेरे को चीर करके किस तरह से आगे बढ़ गया। तो आपको हिम्मत हारने की ज़रूरत नहीं है। अंधकार हताशा का, निराशा का, हार का, असफलता का प्रतीक है और उस असफलता में सफलता की किरण छुपी हुई है। वो खद्योत के बहाने कवि कहता है, मुझे मौन रूप से निमंत्रित करती है, रास्ता दिखाती है। असफलता में से ही सफलता का रास्ता निकलता है, अनीति में से नीति का रास्ता निकलता है, अधर्म में से धर्म का जन्म होता है। इसलिए उस बात को जीवन में उतार करके रखें और अपने आत्मविश्वास को बना के रखें, ऐसा कवि पंत हम सबको समझाते हैं। कनक छाया में जब की सकल खोलती कलिका उर के द्वार, सुरभि पीड़ित मधुओं के बाल तड़प बन जाते हैं गुंजार, न जाने ढुलक ओस में कौन खींच लेता मेरे दृगमौन, कनक छाया में जब की सकल सकाल। सारा ये प्रभात वेला का ज़िक्र है, सुबह की वेला है। कनक छाया में जब की सकाल खोलती कलिका उर के द्वार। कनक की छाया में स्वर्णिम आभा होती है, प्रभात काल में सूरज की स्वर्णिम किरणें आती है। जयशंकर प्रसाद ने लिखा, अरुण यह मधुमय देश हमारा, जहाँ पहुँच अनजान क्षितिज को मिलता एक सहारा। अरुण यह मधुमय देश हमारा। सूरज भगवान के सारथी अरुण है, सुबह की किरण को अरुण किरण कहते हैं, प्रभात काल की किरण अरुण किरण कहलाती है। वो कनक सोने जैसे रंग वाले सुनहरी होती है। कनक छाया में जब की सकल खोलती कलिका उर के द्वार, कलियाँ अपने हृदय के द्वार खोलती है, कलियाँ चटकती हैं, खिल उठती हैं, कलिकाएँ सुबह सुबह उषा काल में खिलती हैं। सुरभि पीड़ित मधुओं के बाल, मधु भंवरे तड़प बन जाते हैं गुंजार। कवि कहता है, सुरभि पीड़ित उन कलियों के खिलने से जो खुशबू बिखरती है, उससे भंवरों की काम क्रीड़ा, काम भावना, कामोत्तेजना जग जाती है। कलियों का चटकना मधुपों को बेचैन कर जाता है। वो भंवरे बेचैन हो जाते हैं, उनसे मिलने के लिए तड़प बन जाते हैं गुंजार। वो गूंज करके उन कलियों तक, उन पुष्पों तक पहुँच जाते हैं। कलियों का चटकना भंवरों को बेचैन करता है और बेचैनी में गुंजार भरते हुए वहाँ तक पहुँच जाते हैं। ऐसा सुबह सुबह का समय, सुनहरी वेला, उसमें भंवरों का, मधुपों का गुंजार। न जाने ढुलक ओस में कौन ओस की बूंदे हैं। हर कली पे, हर पुष्प पे, हर पत्ती पत्ती पर ओस की बूंदें, वो ओस कण, वो मोती जैसे बिंदु। कवि कहता है वहाँ से जैसे भंवरा गुंजार भर के कली पे आके बैठता है तो वो पत्ते पर पड़ी ओस की बूंद ढुलक जाती है, लुढ़क जाती है, वहाँ से नीचे गिर जाती है। न जाने ढुलक ओस में कौन खींच लेता मेरे दृगमौन।
कभी कहता जब इस दृश्य को देखता हूँ तो पता नहीं उस लुढ़कती हुई ओस की बूंद में से मेरी आँखों को खींचने के लिए कौन आता है। मेरी आँखें उधर खींची चली जाती है, मेरे दृष्टि के सामने वो प्रकृति का क्रिया व्यापार आ जाता है और मैं उसमें खो जाता हूँ। मुझे वो सौंदर्य अपनी आँखों के सामने देखने के लिए लालायित मन मेरा बार बार कहता है कि वहीं देखिएगा, निगाह मेरी वहीं चली, दीठी को और कहीं नहीं ठोर, फिरी दृग रावर रूप की दोही। दृष्टि को दूसरी कोई जगह ही नहीं मिलती, दूसरा कोई ठोर ही नहीं मिलता है। उसके रूप को देखना चाहती है, वो गोपियाँ कृष्ण को देखना चाहती है। उसी तरह से पंत की निगाहें प्रकृति को देखना चाहती है। प्रकृति का रूप सौंदर्य उन्हें मोहित करता है। बिछा कार्यों का गुरुतर भार, दिवस को दे सुवर्ण अवसान, शून्य सैया में श्रमित अपार जुड़ाता जब में आकुल प्राण, न जाने मुझे स्वप्न में कौन फिराता छाया जग में मौन। बिछा कार्यों का गुरुतर भार, सारे काम दिन भर काम करते हैं और इंतजार रहता कब संध्या हो, तो इस काम से छुटकारा लेकर के व्यक्ति अपनी थकान को दूर करने के लिए घर जाता है। घर की तरफ पक्षी घोंसलों की ओर जाते हैं, काम करने वाले लोग घरों की ओर जाते हैं, पशु पक्षी गाय भैंस सबके लिए घर जाने का समय होता है, परिजनों से मिलने का समय होता है। गाय बछड़ों से मिलती है, भैंस अपने बच्चों से मिलती है, परिजन हम अपने बच्चों से परिवार से मिलते हैं। संध्या, सुहावनी संध्या, वो संध्या बिछा कार्यों का गुरुतर भार, दिवस को दे सुवर्ण अवसान। कामों का गुरुतर भार बिछा हुआ है चारों तरफ, दिन भर काम करते रहे, चारों तरफ काम क्या क्या किया है वो सारा बिछा हुआ पड़ा है। उसका आकलन करने के लिए संध्या का समय आता है कि हमने क्या काम किया क्या नहीं किया, आज कितना हो गया, कल क्या करना है, ये लेखा जोखा हम संध्या होते होते कर लेते। दिवस को दे सुवर्ण अवसान, और दिन को सुनहला अवसान देते हैं। सूर्य को अस्त होने के लिए दिवस के अवसान का समय आता है, वो स्वर्ण अवसान, सुनहरा अवसान, अच्छा अवसान। शून्य शैया में श्रमित अपार, शून्य रूपी सैया, रात्रि शून्य कहते हैं आसमान को, वो आसमान की शैया, शून्य मस्तिष्क को भी कहते हैं, आराम देते हैं उसको। श्रमित अपार, श्रम से थके हुए पूरे दिन भर के काम से, जुड़ाता जब में आकुल प्राण, थके हुए अपने प्राणों को वहाँ पर उस शून्य रूपी सैया पर ला करके आराम से सोते हैं सब, आराम करते हैं। दिन भर की थकान से, विश्रांति से कुछ राहत महसूस करना चाहते हैं, सब वहाँ पहुँचते हैं। न जाने मुझे स्वप्न में कौन, रात हो गई, नींद आ गई, सो गए, सारे दिन भर की थकान को भूल गए, परिश्रम से श्रम साध्य जो कुछ हमने किया था उससे शरीर पर क्लांति आई थी, उसको विश्रांति में बदल करके हम सो रहे हैं, नींद आ रही है, तो सपने आते हैं। कभी कहता है न जाने मुझे स्वप्न में कौन फिराता छाया जग में मौन।
उस मिथ्या जग में छाया जग, काल्पनिक जगत, रात के समय सपना आता है, काल्पनिक जगत में कहाँ कहाँ घुमाते हैं वो सपने। आपकी अवदमित इच्छाएँ जो दिन में आप पूरी नहीं कर सके, जिस काम को पूर्ण नहीं कर सके, जिस व्यक्ति से मिल नहीं सके, किसी को कुछ मन की बात कहनी सी कह नहीं सके, वो आपके मन की सारी बातें रात को सपने में आप पूर्ण कर लेते हो। कभी कहता है, देखिए प्रकृति ने किस किस तरह की व्यवस्थाएँ की है आपके लिए। ये सुहावनी संध्या, वो रात्रि जब आप सपनों में खो करके अपनी सारी अपूर्ण इच्छाओं को पूर्ण कर लेते हैं, वो मुझे बड़ी मोहित करती है। कभी कहता है उस सपनों के जहाने मुझे संसार की सैर कराना, काल्पनिक जगत में घुमाता, पता नहीं कौन है, लेकिन मौन रूप से घुमाता, कभी उसने अपना नाम मुझे नहीं बताया। न जाने कौन आए द्युतिमान, जान मुझको अबोध अज्ञान, सुझाते हो तुम पथ अजान, फूंक देते छिद्रों में गान, अहे सुख दुख के सहचर मौन, नहीं कहता, नहीं कह सकता तुम हो कौन। कवि कविता के अंतिम बंध में कहता है, न जाने कौन आए द्युतिमान, को न जाने, मैं नहीं जानता, कौन आए द्युतिमान, अरे द्युतिमान, हे चमक के मालिक, हे सितारे, हे ज्योतिर्मान, हे रोशनी के खजाने। द्युति कहते हैं कांति को, आभा को, शोभा को, चमक को, रोशनी को। हे द्युतिमान, हे चमक के धनी, तुम कौन हो? जान मुझको अबोध अज्ञान, लेकिन तुम्हारा उपकार ये है, तुम्हारी भल मनसाहत ये है कि तुम मुझे अबोध अज्ञान मान करके सुझाते हो तुम पथ अजान, मुझे अनजान पथ दिखला देते हो। मैं जिस रास्ते को नहीं जानता हूँ उस रास्ते में तुम मेरे पथ प्रदर्शक बनते हो, राय मशवरा करते हो, मुझे मार्ग प्रदर्शित करते हो। हे द्युतिमान, मैं तुम्हारा एहसान मानता हूँ, मैं अज्ञानी हूँ, अबोध हूँ, ये मान करके तुम मुझे अनजान रास्तों में भी जानकारी देते हो, मेरा मार्ग प्रशस्त करते हो। फूंक देते छिद्रों में गान, मेरे हर एक छिद्र में रोम रोम में गान। गान माने उत्साही है, लय है, संगीत है, जीवन का राग है। वो राग जीवन का राग भर देते हो, फूंक देते छिद्रों में गान, मेरे छिद्र छिद्र में रोम रोम में उत्साह और उमंग का जीवन राग भर देते हो। अहे सुख दुख के सहचर मौन, मेरे सुख और दुख के सहचर, मेरे सुख और दुख के संगी, मेरे साथी, मेरे हमरा, हे मौन, नहीं कह सकता तुम हो कौन। मैं ये नहीं कह सकता कि तुम कौन हो, लेकिन सदैव मेरे साथ में रहते हो, सुख और दुख में सदैव मेरे साथ में रह करके मुझे प्रेरणा देते हो। ये प्रकृति के सारे बदलते रूप, वो प्रातः काल हो, वो दोपहर हो, वो संध्या हो, वो रात्रि हो, वो बादल हो, वो बरसात हो, वो लहरें हो, वो समुद्र हो, वो नदी का चलना हो, पुष्पों का खिलना हो, कवि सब जगह से अपने लिए कोई संदेश प्राप्त करता है और प्रकृति से ये सीख लेता है कि जब प्रकृति हम सब के साथ में समान बर्ताव करती है, समान व्यवहार करती है। तो फिर हम सब क्यों एक दूसरे को किसी को छोटा माने, किसी को बड़ा माने, किसी के साथ में द्वेष, विद्वेष क्यों रखें, क्यों दुराग्रह और पूर्वाग्रह को पालें? हम सबको उस मौन संकेत को समझना चाहिए जो प्रकृति के विभिन्न उपक्रम हम लोग को देते हैं। ये सुमित्रानन्दन पंत की छायावादी रहस्य वाली एक रचना, हमने इसका अध्ययन किया। आप पुनः इसका अध्ययन करें, बार बार वीडियो को सुनें और इनके प्रश्नोत्तर को भी पढ़ें, इसके भावार्थ को समझें। व्याख्या रूप में आता है तो आपको इसके प्रसंग, व्याख्या और विशेष तीनों पर अपना मत रखना है। इसलिए बड़ी सरल सरल कविता है, सरल भाव है। आपको इसके प्रसंग को, इसके भावार्थ को, इसके प्रतिपाद्य को समझना है कि कवि क्यों लिखता है और आज हमारे जीवन में इसकी उपादेयता क्या है। इस चीज़ को समझते हुए अपना उत्तर लिखिएगा तो आपके अच्छे अंक मिलेंगे। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।